हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? सेमेस्टर सिक्स sol का रिजल्ट आ गया है और इसके अंदर बहुत सारे बच्चों का मैसेजेस आए कि सर हम पास हो गए, फर्स्ट डिवीजन से पास हुए, अच्छे मार्क्स आ गए, थैंक यू सो मच। तो अगेन मैनी मैनी कॉन्ग्रेचुलेशन सभी बच्चों को जो बच्चे पास हो चुके हैं। अब आगे की जर्नी क्या होगी नहीं होगी, मैंने आप सभी स्टूडेंट के लिए अब आगे कुछ कोर्सेज से रिलेटेड वीडियो लेके आने लगा हूं। जैसे आपको सारे पहले मैं कोर्सेज बता दूंगा, उसके बाद उसके बीच में कंपैरिजन करना, तो धीरे धीरे सारी वीडियो जैसे कि इस एसीसीए का लेके आया था, नाउ अब मैं सीएमए का, सीएमए कह रहा हूं, सीए का वीडियो अपलोड हो जाएगा इसके बाद, जस्ट आज ही अपलोड हो जाएगा। तो अब आपके लाइफ का ना सबसे मुश्किल दौर आने वाला है, सबसे आ, मतलब ऐसा है ना कि वो लाइफ जिसमें उम्र रेत की तरह जाएगा और क्या करना है कुछ समझ में नहीं आएगा। कुछ स्टूडेंट हो सकते हैं मे बी जो सीए कर रहे हों या फिर कोई कोर्सेस में लगे हों, वो तो उसमें लगे रहेंगे, लेकिन जिन्होंने सिर्फ ग्रेजुएशन किया है तो उनके लिए काफी दुविधा भरी आएगी। तो उन्हीं को सॉल्व करने के लिए मैंने आज आगे एमकॉम करना है या एमबीए करना है, sol से एमबीए करें या रेगुलर एमबीए करें, कैट की तैयारी करें या एसएससी करें, सीजीएल करें या आईपी यूपीएससी करें, बड़े सारे मन में कंफ्यूजन है। तो मैं एक बार में सारी चीजों को नहीं बता सकता, तो पहले मैं एक एक करके आपके लिए लाऊंगा। तो बस अगेन कॉन्ग्रेचुलेशन सभी बच्चों को, और मैं यही कहना चाहूंगा इस कमेंट में जो बच्चे पढ़े थे जेन्युइनली, सिर्फ कमेंट में अपने जूनियर जो कि अभी मान लेते हैं सेमेस्टर पांच में होंगे, तीन में होंगे या एक में आने वाले हैं, उनको एक गाइड अपने लाइफ के अंदर आपने क्या-क्या गलती करी है वो प्लीज आप लिखिएगा जरूर कमेंट में। शायद ये आपका एक लिखावट, ये एक राइटिंग कमेंट में किसी बच्चे के मन में एक घर कर जाए और वो संभल जाए, क्योंकि इन तीन साल के ड्यूरेशन में हम बहुत मिस्टेक्स करते हैं। तो कई बार जब हम बताते हैं तो उनको लगता है कि यार सभी टीचर ऐसे बोलते हैं, लेकिन शायद आपकी बात इंपैक्ट करेगा। सिर्फ एक से दो मिनट लगेंगे। और क्या हमें शुरू से पढ़ना चाहिए, क्या हमें लास्ट में पढ़ना चाहिए, हमें कैसे पढ़ना चाहिए ताकि हमें दिक्कत ना आए, जो आपने एग्जाम हॉल में फील किया है वो बातें जरूर लिखिएगा। बस मेरी आपसे यही रिक्वेस्ट है कि जरूर लिखिएगा जो बच्चे पढ़े हैं, और अपना एक्सपीरियंस शेयर करिए ताकि आने वाले बच्चों को वो प्रॉब्लम फेस ना करना पड़े जो आपने किया। व्हाटएवर आपके साथ हैपनिंग हुआ है, बीमार पड़ गए, जो हुआ, जो भी अपनी स्टोरी शेयर करना चाहते हैं करिएगा।
तो मिलते हैं हम इसी तरीके से नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए कोर्सेज से रिलेटेड मैं लेके आऊंगा कि क्या-क्या कोर्सेज हैं जिसे आप करके part time courses, full time courses करके भी आपके लिए होगा। अगला वीडियो आप किस पे चाहते हैं अगर कमेंट में बताएंगे सर इस कोर्स के बारे में बताओ तो स्पेसिफिकली उस पे बना दूंगा, लेकिन मैं प्लान कर रहा हूं कि मैं अगला वीडियो आपके लिए बनाऊं एमबीए के ऊपर कि एमबीए में क्या फायदे हैं और क्या नुकसान है, और एमकॉम के ऊपर। तो एमकॉम और एमबीए के ऊपर नेक्स्ट वीडियो आएगा। Thank you so much, मिलते हैं हम नेक्स्ट।